हेलो गाइस, मोस्ट welcome. हम कर रहे हैं financial accounting, chapter number first चल रहा है introduction to accounting. ये चैप्टर हमने प्रीवियस लेक्चर में स्टार्ट किया था, आज लेक्चर नंबर सेकंड है चैप्टर नंबर फर्स्ट का, और आज हम जो है बेसिक टर्म्स इन accounting क्या होती है उसको समझने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी न्यू सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उससे रिलेटेड बहुत सारी टर्म्स होती है, कॉमन टर्म्स होती है जो सब्जेक्ट में यूज आती ही आती है। तो हम accounting सीख रहे हैं तो accounting के अंदर कुछ टर्म्स ऐसी होती है जो नॉर्मली हर बार हर चैप्टर में यूज आती है, तो उसको हम समझेंगे, उसका मीनिंग समझेंगे। सबसे फर्स्ट आती है यहाँ पर बेसिक टर्म इन accounting के अंदर एंटिटी। एंटिटी का मतलब हो गया सिंगल या एग्जिस्टेंस हो, जिसका सिंगल एग्जिस्टेंस हो या सेपरेट एग्जिस्टेंस हो। और यहां पर हम कौन सी एंटिटी देखने वाले हैं accounting के अंदर? बिजनेस एंटिटी। कौन सी एंटिटी देखने वाले हैं? बिजनेस एंटिटी। ये देखिए business entity. Only entity word का मतलब मैंने आपको बताया सिंगल एग्जिस्टेंस हो जिसका, उसको एंटिटी बोलते हैं। और बिजनेस एंटिटी मतलब एक सिंगल बिजनेस, एक बिजनेस जिसके अंदर होने वाले सारे ट्रांजैक्शन को हम रिकॉर्ड करेंगे उसे हम बोलते हैं एंटिटी या business entity. Okay, like super बाजार, ज्वेलर्स की कोई दुकान है, आईटीसी लिमिटेड है, कुछ एग्जांपल है। लेकिन आप बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस देखते होंगे जो कि बिजनेस एंटिटी होती है और उसके अंदर जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं उनकी हम accounting करते हैं। सेकंड नंबर आता है ट्रांजैक्शंस। अब इसको हम बहुत अच्छे से समझ चुके हैं, बहुत अच्छे से समझ चुके हैं कि ट्रांजैक्शंस क्या होते हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर ट्रांजैक्शन के ऊपर ही मैंने पूरा का पूरा लेक्चर दिया था। वो ट्रांजैक्शन जो जिसके अंदर वो इवेंट है, वो ट्रांजैक्शन जिनके अंदर at least one financial character हो, जिसके अंदर जो ट्रांजैक्शन है उसको मनी में मेजर किया जा सकता हो, पैसों में मापा जा सकता हो, वो सारे के सारे ट्रांजैक्शन हमको accounting में रिकॉर्ड करने होते हैं। और यही ट्रांजैक्शन जो है किसी भी बिजनेस के अंदर, किसी भी बिजनेस एंटिटी के अंदर होते हैं। ट्रांजैक्शन का मतलब सिंपली लेन देन से होता है। ओके, और ये कैश ट्रांजैक्शन भी हो सकते हैं और क्रेडिट ट्रांजैक्शन भी हो सकते हैं, ये थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। कैश ट्रांजैक्शन का मतलब होता है कि भैया अभी जो है फॉर एग्जांपल के लिए ये फोन है और अभी मैंने आपको सेल कर दिया और आपसे पैसे ले लिए, तो ये हो गया कैश ट्रांजैक्शन। क्रेडिट ट्रांजैक्शन का मतलब हो गया मोबाइल दे दिया लेकिन पैसे जो है बाद में दोगे आप कुछ टाइम बाद में, तो वो उधारी के ऊपर जो हम परचेज या सेल करते हैं वो क्रेडिट ट्रांजैक्शन के अंदर आता है। ओके जी, अगला हमारा थर्ड नंबर पॉइंट आता है एसेट्स। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर दो तरह की चीजें होती है, एक आगे आएगी लेकिन मैं एसेट्स अभी आपको बता देता हूं। एक्चुअल में देखा जाए तो दो तरह के प्रोडक्ट्स एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर यूज किए जाते हैं, एक बिजनेस एंटिटी के अंदर यूज किए जाते हैं। एक होते हैं गुड्स, गुड्स आगे आएगा लेकिन चलो मैं यहां बता देता हूं, और एक आता है एसेट्स।
फॉर एग्जाम्पल के लिए सिंपल एग्जाम्पल रखते हैं, जैसे कोई किराने की दुकाने वाला है और किराने की दुकान वाला जो है उसके आ, किराने की दुकान के अंदर बहुत सारे आइटम्स पड़े हैं जिसको वो परचेज इसलिए किया है क्योंकि वो उसको बेचेगा। जैसे बहुत सारी दालें पड़ी है, शुगर पड़ी है, है ना, बहुत सारे किराना दुकान में आजकल तो आइटम ही बहुत सारे होते हैं ना, बिस्किट वगैरह ही है ना, तो वो सारे के सारे आइटम उसने क्यों परचेज किए, ताकि वो उसको बेच के कि प्रॉफिट कमाए, तो वो सारा गुड्स हो गया। तो उसको परचेज ही इसलिए किया है ताकि उसको आगे जाके क्या करे, सेल, और क्या कमाए, प्रॉफिट। अब इसके अलावा उस किराने की दुकान में एसेट्स भी होती है। एसेट्स फॉर एग्जांपल के लिए वो चीजें जो उस बिजनेस को ऑपरेट करने में हेल्प करेगी, उसको परचेज इसलिए किया है ताकि उसको बिजनेस में यूज किया जा सके, न कि बेचा जा सके। जैसे कि वो बिल्डिंग जिसके अंदर किराने की दुकान खुली हुई है, तो वो बिल्डिंग जो है वो क्या है, वो एसेट्स है, क्योंकि उसको परचेज तो किया है लेकिन उसको बेचना नहीं है, उसको यूज करना है। उस किराने की दुकान के अंदर फ्रीजर पड़े हैं, पंखे पड़े हैं, है ना, एसी लगा हुआ है फॉर एग्जांपल के लिए, तो ऐसे सारे काउंटर पड़ा है, फर्नीचर लगा हुआ है, तो ये सब चीजें उसने क्यों परचेज करी है, ताकि वो उस बिजनेस के अंदर उसको यूज कर सके, उस बिजनेस को ऑपरेट करने में, चलाने में जो है एसेट्स हेल्प करती है। तो सिंपल फर्क है गुड्स और एसेट्स के अंदर। गुड्स का मतलब होता है प्रोडक्ट को परचेज करना और उसके बाद उसको सेल करके प्रॉफिट कमाना, या फिर प्रोडक्ट को परचेज करना, उसको मैन्युफैक्चर करना, मतलब उसका रूप परिवर्तित करना, उसको कन्वर्ट करना किसी अदर गुड्स के अंदर और फिर बेचना, तो ये भी गुड्स होते हैं। बट जो एसेट होती है उसको परचेज ही इसलिए करते हैं ताकि उसको बिजनेस के ऑपरेशन में यूज किया जा सके, ताकि बिजनेस करना आसान हो सके। उसको सेल करने के लिए परचेज नहीं करते हैं, वो सारी एसेट्स होती है। अब कौन सा गुड्स है कौन सा एसेट है वो डिपेंड करता है उस बिजनेस के नेचर पर। जैसे किराने वाली दुकान के लिए वो बिल्डिंग और वो फ्रीजर और वो फर्नीचर एसेट है, बाकी सब गुड्स हैं। बट वो का वो बिल्डिंग एक प्रॉपर्टी डीलर के लिए गुड्स हो सकता है, या वो का वो फ्रिज किसी फ्रिज बनाने वाली कंपनी या बेचने वाली व्यापार के लिए जो है वो गुड्स हो सकता है। तो क्या गुड्स है क्या एसेट्स है ये डिपेंड करता है उसके नेचर पर। ओके, ठीक है कि आप उसका क्या कर रहे हो, उसको परचेज करके सेल कर रहे हो प्रॉफिट कमाने के लिए, उसका मतलब परचेज किया ही इसीलिए था कि उसको सेल करेंगे तो वो गुड्स हो गया, परचेज किया इसलिए था कि उसको यूज करेंगे तो वो एसेट हो गया। ठीक है, फिर हो सकता है पुरानी होने पर हम उसको बेच दे तो उसको गुड्स नहीं बोलेंगे। ओके, ठीक, तो यहां पर ये चीज थी। अब बिजनेस के अंदर दो तरह की एसेट्स होती है, एक करंट एसेट्स होती है, एक नॉन करंट एसेट्स होती है। ये जब हम बैलेंस शीट करेंगे तो इसको और अच्छे से डिटेल में समझेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा लायबिलिटीज। देखो लायबिलिटी का मतलब क्या होता है? लायबिलिटी का मतलब होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर होने वाली उधारी। जैसे किसी एक बिजनेस एंटिटी ने या व्यापार ने कोई लोन ले लिया, बैंक से लोन ले लिया, तो अब ये लोन जो लिया है ये वापस देना पड़ेगा, है ना, चाहे इंस्टॉलमेंट में देना पड़ेगा लेकिन देना तो पड़ेगा, तो ये क्या हो गई, लायबिलिटी हो गई। या फिर कहीं से बिजनेस ने उधार परचेज कर लिया, उधार गुड्स परचेज कर लिया तो पैसे देने हैं, गुड्स तो आ गया, पैसे देने हैं तो लायबिलिटी। या उधार एसेट परचेज कर ली तो भी लायबिलिटी, क्योंकि पैसे देने हैं। तो उधारी पे जो कुछ भी आप लेके आओगे, चाहे गुड्स लाओ, चाहे एसेट लाओ, चाहे पैसा लाओ, तो उसको हम बोलते हैं लायबिलिटी। अब यहां पर एक बहुत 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 accounting पर्पस से बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको समझाने वाला हूं, थोड़ा ध्यान से देखना। देखो क्या दो चीजें होती है। ये है आपका बिजनेसमैन, जो बिजनेस का मालिक है, ओनर है, ये बिजनेसमैन हो गया, जिसको हम एंटरप्रेन्योर भी बोल सकते हैं अगर वो कुछ क्रिएटिव करता है तो, वरना बिजनेसमैन ही बोलेंगे। और ये हो गया आपका बिजनेस, यानी कि बिजनेस एंटिटी। अब ये बिजनेसमैन और ये बिजनेस जो है, हाँ, ये सेपरेट होते हैं, both are separate for the purpose of accounting. Accounting के पर्पज से दोनों के दोनों क्या होते हैं, सेपरेट होते हैं, पृथक होते हैं। वैसे दोनों अलग नहीं है, ये बिजनेस है, मैन है और ये बिजनेस है। बिजनेसमैन ने ही इस बिजनेस के अंदर क्या लगाया होगा, पैसा लगाया होगा, है ना, मनी, पैसा लगाया होगा, यस। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, कैपिटल। क्योंकि आपको अगर आपके दिमाग में भी बहुत सारे आइडिया होंगे, आप कॉमर्स के बच्चे हैं कि मैं बिजनेस करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, मेरे पास तो ये आइडिया है, लेकिन आप रुक क्यों जाते हैं, समझ में आया? तो बिजनेस के लिए पैसा चाहिए, उसको हम बोलते हैं कैपिटल। कोई छोटा मोटा बिजनेस भी करते हैं तो भी पैसा चाहिए, बड़ा बिजनेस करेंगे तो बड़ा पैसा चाहिए, लेकिन पैसा तो चाहिए, विदाउट पैसे बिजनेस नहीं हो सकता। हाँ, तो उसको आप बोलते हैं कैपिटल। तो एक बिजनेसमैन बिजनेस के अंदर पैसा इन्वेस्ट करता है ताकि वो व्यापार कर सके, उसको हम कैपिटल बोलते हैं। लेकिन accounting पर्पज से बोथ आर सेपरेट, वैसे दोनों अलग है और किसी उद्देश्य से देखोगे तो दोनों सेम है, बट accounting जब हम करेंगे, अकाउंटेंट के लिए दोनों अलग पार्टी है, बिजनेस अलग है और बिजनेसमैन अलग है, क्योंकि बिजनेस का एक सेपरेट एंटिटी होती है, इसलिए बिजनेस एंटिटी बोलते हैं इसको, सेपरेट एग्जिस्टेंस होता है। इसलिए जो ये पैसा लगाया, फॉर एग्जांपल के लिए दस लाख रुपए लगाए बिजनेसमैन ने इस बिजनेस के अंदर, जो ये टेन लाख रुपीज लगाए हैं यहां पर, ये इस बिजनेस के लिए क्या है, लायबिलिटी है। लायबिलिटी क्यों है? क्योंकि ये बिजनेसमैन ने लगाए और दोनों अलग है, एक ना एक दिन ये पूरा का पूरा पैसा वापस लौटाना पड़ेगा बिजनेस को, बिजनेसमैन को। सो ये बिजनेस के लिए एक तरह की लायबिलिटी हो गई। सो कैपिटल को इसलिए बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में दिखाते हैं, आपने देखा होगा, अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं तो जानते होंगे बैलेंस शीट के बारे में, अगर नहीं जानते हैं तो आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम और अच्छे से सीखेंगे। बट ये कॉन्सेप्ट याद रखना, इसलिए हम accounting हमेशा बिजनेस के लिए करते हैं, बिजनेसमैन के लिए नहीं करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, आप हमेशा इसको ध्यान में रखना। सो लायबिलिटी आपको समझ में आ गई। लायबिलिटी मतलब वो ऑब्लिगेशन जो एक बिजनेस के ऊपर है, उधारी है, उसको चुकाना है, किसी को कुछ देना है क्योंकि उधार लेके आए हैं, चाहे गुड्स लाए, एसेट्स लाए या पैसा लाए, वो वापस देना पड़ेगा, तो वो बिजनेस के लिए एक लायबिलिटी होती है। नेक्स्ट आता है हमारा फिर कैपिटल। ये कैपिटल मैंने आपको लायबिलिटी के साथ में ही बता दिया।
कैपिटल को मैंने आपको लायबिलिटी के साथ में बता दिया भी कैपिटल क्या होती है। जो एक बिजनेसमैन बिजनेस के अंदर पैसा लगाता है ताकि व्यापार कर सके, प्रॉफिट कमा सके, उसको कैपिटल बोलते हैं। और वो बिजनेस के लिए एक लायबिलिटी है, हिंदी में उसको पूंजी बोलते हैं। क्योंकि accounting पर्पस से बिजनेसमैन और बिजनेस दोनों अलग होते हैं, तो बिजनेस के लिए एक लायबिलिटी होती है, उसको हम कैपिटल बोलते हैं। उसी पैसे से कुछ गुड्स खरीदा जाता है, उसी पैसे से कुछ एसेट्स परचेज की जाती है और बिजनेस स्टार्ट होता है। ओके जी, ठीक। नेक्स्ट आता है फिर हमारा उसके बाद में सेल्स एंड रेवेन्यू। देखो दोनों लगभग एक जैसी होती है, थोड़ा सा फर्क इनके बीच में होता है, माइनर सा, लेकिन आप देखना समझना इसको अच्छे से। सेल्स क्या होती है? सेल्स जो गुड्स हमने परचेज किया है उसको हम आगे बेचेंगे तो वो सेल्स हो गई। एक किराने दुकान वाला या कोई भी अगर कोई गुड्स परचेज करता है, raw material purchase, raw material मतलब कच्चा माल, जैसे आलू परचेज किए, उसे चिप्स बनाई और फिर बेचा, ये भी गुड्स ही है एक तरह का। वो आलू भी गुड्स है और चिप्स भी गुड्स है। आलू जो है वो रॉ मटेरियल है और चिप्स जो है वो फिनिश गुड्स है। आगे आएंगे बहुत सारे टाइप्स, ठीक है। बट पर्पस क्या था उसको परचेज करने का? उसको परचेज करने का पर्पस था आगे बेचना है, चाहे ऐसे कैसे बेच दे, जैसे कि सब्जी वाला बेचता है तो सब्जी वाले के लिए आलू गुड्स है और वो चिप्स बना के बेच रहा है उसके लिए भी गुड्स है। लेकिन गुड्स का मतलब ये होता है आपने परचेज किया और सेल करेंगे और प्रॉफिट कमाएंगे। तो अधिकतर हम सेल्स करके जो प्रॉफिट कमाते हैं उसको गुड्स ही बोलते हैं। तो गुड्स को बेच करके ही प्रॉफिट कमाया जाता है। ओके, ये देखो, और सर्विस भी सोल्ड होती है आज के टाइम में। तो जैसे आपको अगर हमसे पेड कोर्स लेना है तो आप हमारी ऐप डाउनलोड करके वहाँ पर पेड कोर्स ले सकते हैं। एक तरीके आप सर्विस ले रहे हैं, कोर्स परचेज कर रहे हैं, जिससे आपको हेल्प मिलेगी आपकी एजुकेट एजुकेशन के अंदर, BCom को करने के अंदर आप अच्छे से सीख पाएंगे, है ना। तो उसमें आपको नोट्स भी मिलेंगे, मटेरियल भी मिलेगा, लाइव क्लासेस भी मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलेगी, लेकिन आप उसके बदले में पैसा दे रहे हो। तो वो जो सर्विस आपको दी जा रही है उसका मकसद है प्रॉफिट कमाना, तो वो भी एक तरीके का सेल्स ही हुआ। ओके, साफ साफ लिखा हुआ है, देखो सर्विस बेच रहे हो चाहे गुड्स बेच रहे हो उसको हम सेल्स बोल सकते हैं, ठीक है। और उसको हम रेवेन्यू भी बोल सकते हैं। और सेल्स दो प्रकार की होती है, कैश सेल्स, वो पहले ही बताया, क्रेडिट सेल्स। कैश सेल्स में क्या होता है भैया, बेचा और पैसे आ गए, और क्रेडिट में क्या होगा, बेचा बाद में पैसे आएंगे, उधारी। ओके, ठीक। रेवेन्यू भी एक तरीके के सेल्स ही होती है, ज्यादा कुछ इसमें फर्क नहीं होता है। बट रेवेन्यू में क्या होता है, अधिकतर चाहे आप सर्विस से फी रिसीव कर रहे हो सर्विस दे करके, या फिर आप कुछ सेल्स गुड सेल करके कमा रहे हो, टोटल उसको फिर रेवेन्यू में बोलते हैं। रेवेन्यू के अंदर जो है थोड़ा सा और भी आइटम्स आ जाते हैं जिसको हम अदर रेवेन्यू बोलते हैं। इसके अंदर जो है आपका कमीशन आ गया, इंटरेस्ट आ गया, डिविडेंड आ गया, रॉयल्टी आ गया, रेंट अगर आपको कोई रिसीव्ड हो गया, तो इन सबको भी हम अदर इनकम बोल के रेवेन्यू के अंदर शामिल करते हैं। देखो मैं सिंपल बताऊं, जो पार्टनरशिप होती है, जो सोल प्रोपराइटरशिप होती है, छोटे मोटे व्यापार होते हैं, उसके अंदर हम सेल्स बोलते हैं। लेकिन जो कंपनीज होती है बड़ी बड़ी, उसके अंदर उसी सेल्स को हम रेवेन्यू नाम दे देते हैं, बस, और कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। ओके, ठीक।
लेकिन दोनों एक जैसे हैं, आप इसको एक जैसा समझ सकते हैं स्टार्टिंग के अंदर, फिर थोड़ा सा माइनर इसमें फर्क आ जाएगा। फिर आते हैं हमारे एक्सपेंसेस। अब देखो बिजी किसी भी बिजनेस को रन करना है तो खर्चा तो होगा ही ना। अगर आप बिल्डिंग, जैसे फॉर एग्जांपल ये बिल्डिंग है, अगर किराए पे ले रखी तो रेंट देना पड़ेगा, ये इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करना पड़ेगा, एम्प्लॉय रखे हुए उनको सैलरी पे करनी पड़ेगी। समझ में आया? तो रोजमर्रा के डेली रूटीन में कुछ खर्चे होते हैं किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए, उसको हम एक्सपेंसेस बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं? एक्सपेंसेस बोलते हैं। सो एक्सपेंसेस क्या है? Cost incurred by a business in the process of earning a revenue known as expenses. अगर आपको सेल्स करनी है तो आपको कुछ खर्चे करने पड़ेंगे, उसके बिना वो रेवेन्यू अर्न नहीं होगी, सेल्स नहीं हो पाएगी, वो सारे एक्सपेंसेस की कैटेगरी के अंदर आते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पर डेप्रिसिएशन लिखा हुआ, rent, wages, salary, interest, cost of heater, lights, water, telephone expense, etcetera etcetera. Okay, एक बिजनेस के अंदर होते हैं, बहुत खर्चे होते हैं। ठीक है, अब एक्सपेंसेस तो ठीक था, एक एक्सपेंसेस से भी थोड़ा सा और ऊपर वर्ड आता है एक्सपेंडिचर। अब सर एक्सपेंसेस में और एक्सपेंडिचर में फर्क क्या होता है? देखो एक्सपेंडिचर में इसने क्या बोला है, स्पेंडिंग मनी ऑन और incurring a liability for some benefits. मतलब आप कोई लायबिलिटी जनरेट कर रहे हो, तो आप क्या कर रहे हो, कुछ लायबिलिटी जनरेट कर रहे हो। स्पेंडिंग मनी, या तो पैसा खर्च किया, या incurring a liability for some benefits, कुछ बेनिफिट्स उठाने के लिए आपने कुछ खर्चा कर लिया है। तो सर एक्सपेंसेस में और एक्सपेंडिचर में फर्क क्या होता है? मोटा मोटी मैं आपको बताऊं अगर, तो एक्सपेंसेस जो होते हैं वो रेवेन्यू कमाने के लिए किए जाते हैं, सेल्स करने के लिए किए जाते हैं, ये बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए किए जाते हैं। इसके अंदर जैसे जो ओनली एक्सपेंसेस है उसके अंदर हमने कोई एसेट परचेज कर ली तो एक्सपेंसेस में नहीं डालेंगे, उसको हम एक्सपेंडिचर बोलेंगे। फिर एक्सपेंडिचर दो तरह के होते हैं, फिर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और कैपिटल एक्सपेंडिचर। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का मतलब होता है डेली रूटीन के खर्चे, जैसे एम्प्लॉय को सैलरी दे दी, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। लेकिन वो का वो हमने कोई एसेट परचेज कर ली, वो भी तो खर्चा है, बिल्डिंग परचेज कर ली, फर्नीचर परचेज कर लिया, तो उसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलेंगे। ओके, बाकी इसको हम जब फाइनल अकाउंट करेंगे तब रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर को और डिटेल के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ठीक, नेक्स्ट आता है फिर हमारा प्रॉफिट। अब देखो भाई प्रॉफिट क्या है, आपकी सेल्स जो है वो ज्यादा है, आपकी सेल्स जो है या रेवेन्यू जो है वो ज्यादा है और आपके खर्चे कम है, तो आपको प्रॉफिट होगा। यानी कि अगर आप टोटल रेवेन्यू में से एक्सपेंसेस लेस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, प्रॉफिट। इसको मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूं। प्रॉफिट कब होगा? प्रॉफिट तब होगा जब आपके रेवेन्यू ज्यादा है। जब रेवेन्यू मतलब सेल्स, जब आपकी सेल्स ज्यादा है, जैसे सेल्स है दस लाख रुपए की, खर्चे आठ लाख रुपए की, दो लाख का प्रॉफिट हो गया। ठीक है, और प्रॉफिट के बाद में लॉस भी हो सकता है, तो यहां लॉस को समझिए। देखो पहले लॉस समझाता हूं, फिर मैं एक गेन पे भी आऊंगा, गेन भी एक बहुत अच्छी चीज होती है। देखो लॉस कब होता है? लॉस तब होता है जब आपकी रेवेन्यू जो है, टोटल रेवेन्यू या सेल्स, वो कम है और आपके एक्सपेंसेस ज्यादा है, तो आपको लॉस हो जाएगा, उसको हम लॉस बोलते हैं।
फॉर एग्जाम्पल के लिए आपकी रेवेन्यू है टेन लाख रुपीज, लेकिन खर्चे हो गए ग्यारह लाख रुपए के, तो एक लाख रुपए का लॉस हो गया, ठीक है। बट एक होता है गेन। अब ये गेन क्या है? मैंने बोला था अधिकतर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो कमाई होती है वो गुड्स को या सर्विसेज को सेल करके होती है। एसेट्स को हम परचेज करते हैं बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए, लेकिन कई बार एसेट्स जो है वो बेच भी दे जाती है। तो अगर हमने कोई एसेट परचेज करी, कुछ टाइम यूज करी, फिर हमको सही नहीं लगी और हमने उसको बेच दी, तो क्या हम उसको गुड्स बोलेंगे? नहीं, फिर भी वो एसेट ही रहेगी, क्योंकि उसको परचेज करने का उद्देश्य ऑब्जेक्टिव था कि यूज करेंगे, फिर भले यूज किया नहीं किया वो अलग बात है। आया समझ में? अब वो एसेट अगर बेच के हम कुछ कमा रहे हैं तो वो गेन हो गया। एसेट बेच के प्रॉफिट कमा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक प्लॉट ले लिया पांच साल पहले, और प्लॉट लिया था उस टाइम दो लाख रुपए में, आज के टाइम में उस प्लॉट की लोकेशन अच्छी हो गई और उसकी वैल्यू होगी दस लाख रुपए। तो वो जो प्लॉट लिया था वो था तो एसेट, बट उसकी वैल्यू बढ़ गई और उसको हमने बेच दिया, तो वहां पर जो भी प्रॉफिट हो रहा, दो लाख में खरीदा दस में बेच रहे हैं, तो आठ लाख रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो उसको प्रॉफिट ना बोल के उसको हम गेन बोलेंगे। तो गेन किससे होता है? अगर हम कोई एसेट्स को बेच देते हैं और फायदे में बेच देते हैं, फिक्स एसेट्स को बेच देते हैं, लेकिन कैसे बोलते थे? फायदे में बेच देते हैं, तो गेन। अब कोई बोले अगर फिक्स एसेट सर लॉस में बेच दी, एक फर्नीचर खरीदा या फ्रीजर खरीदा, दो साल यूज किया, पुराना हो गया, सस्ते में बिकेगा, हाँ बिल्कुल, तो उसको लॉस में कन्वर्ट कर देंगे, या फिर उसके ऊपर वैसे भी डेप्रिसिएशन लग जाता है। डेप्रिसिएशन नाम की एक कॉन्सेप्ट होता है अकाउंटिंग के अंदर। ओके जी, चलिए, तो ये लॉस हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट आता है हमारा डिस्काउंट। ये बहुत अच्छा है, इसको थोड़ा सा बेटा अच्छे से समझना, ये डिस्काउंट वाले मामले को। डिस्काउंट, डिस्काउंट, डिस्काउंट बहुत सुनते होंगे, हर जगह आज के टाइम में चलता है ये। Fifty percent off, twenty percent off, thirty percent off, online shopping करो, ऑफलाइन शॉपिंग करो, डिस्काउंट तो मांगते हैं और मिलता है। तो डिस्काउंट का मतलब होता है जो सेल्स है उसको थोड़ा सा, सेल प्राइस जो है उसको थोड़ा सा कम करके बेचना, उसको डिस्काउंट बोलते हैं। अब ध्यान से समझना, डिस्काउंट दो तरीके के होते हैं, एक होता है ट्रेड डिस्काउंट और एक होता है कैश डिस्काउंट। समझ में आ गया? एक ट्रेड डिस्काउंट और एक कैश डिस्काउंट। जो ट्रेड डिस्काउंट होता है, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो सेल्स पर दिया जाता है। मतलब जब भी कुछ बेचते हैं या जब हम कुछ खरीदते हैं तब हम जो को डिस्काउंट मिलता है उसको ट्रेड डिस्काउंट बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल के लिए दस हजार का आइटम हमने बोला यार थोड़ा कम कर दो, साढ़े नौ हजार में मैं ले लूंगा, अब पाँच सौ सामने वाले ने कम कर ली तो डिस्काउंट हो गया, या पाँच सौ हम किसी को बेच रहे थे हमने कम कर ली डिस्काउंट हो गया। वो सेल्स, सेल्स करते टाइम होता है। एक होता है कैश डिस्काउंट। कैश डिस्काउंट का मामला तब आता है जब आपने सेल्स की थी उधारी पर, मैंने किसी को उधार कुछ बेच दिया, अब सामने वाला मुझे लग रहा है पैसे टाइम पे नहीं दे रहा है, तो फिर मैंने कैश रिकवर करने के लिए उसको बोला भाई इतना डिस्काउंट मिल जाएगा फटाफट पेमेंट कर दे, तो वो कैश डिस्काउंट हो गया। आगे समझ में? ठीक।
ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक तरह का डिस्काउंट जो है, खर्चा होता है, एक्सपेंडिचर या लॉस कह सकते हैं। वाउचर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है। वाउचर, वाउचर का मतलब हो गया बिल। बहुत सारे बिल जो होते हैं उसमें कैश स्लिप भी होती है, कैश कैश किसी को देते हैं तो वो कैश रिसिप्ट मिलती है, क्रेडिट वाउचर भी होता है, कैश वाउचर भी होता है, इसको मीमो भी बोलते हैं। तो वाउचर मतलब आप एक तरीके से समझ सकते हो सारे के सारे बिल। ओके, नेक्स्ट आता है आपका गुड्स। ये मैं पहले ही बता चुका हूं आपको बहुत अच्छे से। गुड्स का मतलब वो प्रोडक्ट जिसको हम खरीद रहे हैं, हमारा ऑब्जेक्टिव इसको बेच के प्रॉफिट कमाना है। ऐसे कैसे भी बेच सकते हैं, जिसको ट्रेडिंग कहते हैं, या फिर उसका रूप या इसको कुछ और बना करके किसी और में यूज करके कुछ नया प्रोडक्ट बना के बेच सकते हैं, जिसको हम मैन्युफैक्चरिंग बोलते हैं। तो वो सारे के सारे गुड्स होते हैं। अब गुड्स में भी रॉ मटेरियल होता है, कच्चा माल, ये अधिकतर मैन्युफैक्चरर खरीदता है और इस कच्चे माल को जो रॉ मटेरियल है इसको पक्के माल में फिनिश गुड्स के अंदर कन्वर्ट करके फिर बेचा जाता है। तो ये भी गुड्स ही है, रॉ मटेरियल भी गुड्स है, फिनिश गुड्स भी गुड्स है। एक डब्ल्यू I P आता है, वर्क इन प्रोग्रेस, वो भी गुड्स ही होता है, ठीक है, मतलब अभी तक काम प्रोसेस पे है। नेक्स्ट आता है आपकी ड्राइंग। ड्राइंग को मैं थोड़ा सा आपको यहां बता देता हूं। मैंने आपको बोला थोड़ी देर पहले कि ये बिजनेसमैन है और ये बिजनेस है। बिजनेसमैन बिजनेस के अंदर लगाता है कैपिटल, ठीक है, ओके। और इसके अलावा अगर वो अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से कुछ पैसा निकाल दे, गुड्स निकाल दे अपने घर के यूज के लिए, तो उसको हम ड्राइंग बोलते हैं, क्योंकि हिसाब रखना पड़ेगा। किराने वाला है, उसके घर पे भी किराने का सामान जा रहा है, तो उसको वो ड्राइंग्स बोलेगा, क्योंकि वो उसके पर्सनल यूज में आ रहा है। व्यक्तिगत उपयोग के लिए अगर बिजनेस से कुछ भी निकालेंगे तो उसको हम ड्राइंग बोलते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा परचेजेस। परचेजेस आपको पता है गुड्स की भी होती है और एसेट्स की भी होती है, लेकिन एसेट्स की जो परचेजेस होती है उसको हम परचेजेस नहीं बोलते हैं, वो हम एसेट खरीद लिया और एसेट नाम से ही दिखाते हैं। आगे जनरल एंट्री में आपको बताऊंगा, बट ओनली परचेजेस लिखा होता ना, इसका मतलब होता है गुड्स परचेज किया है, ओके, ठीक है, ताकि उसको बेच करके प्रॉफिट कमाया जा सके। स्टॉक क्या होता है? स्टॉक को हम इन्वेंट्री भी बोलते हैं और हिंदी में इसको इन्वेंट्री को स्कंद बोलते हैं, स्टॉक को स्टॉक ही बोलते हैं, ठीक है, स्टॉक या इन्वेंट्रीज। देखो ऐसा थोड़ी है कि हम केवल accounting करते ही जाएंगे, चीजों को रिकॉर्ड करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, समराइज करेंगे। Accounting का पूरा प्रोसेस बताया था ना, आइडेंटिफिकेशन करना उन गुड्स, उन इवेंट्स को, उन ट्रांजैक्शन को जिनको मनी में मेजर किया जा सकता है, फिर उनका मेजरमेंट करना, फिर उनको रिकॉर्ड करना, फिर उन क्लासिफिकेशन करना, फिर समरी बनाना, फिर रिपोर्ट बनाना, फिर उस रिपोर्ट को इंटरेस्टेड यूजर तक देना। तो ये पूरा जो प्रोसेस है, हाँ, ये प्रोसेस कंप्लीट कितने टाइम में होगा? वन ईयर में। कहने का मतलब एक साल की हम accounting करते हैं और एक साल तक हम पूरे ये रिकॉर्डिंग वगैरह करके और एक साल के एंड में, जिसको हम फाइनेंशियल ईयर भी बोलते हैं, वित्त वर्ष बोलते हैं, उसके एंड में हम रिपोर्ट तैयार करते हैं, फाइनल अकाउंट तैयार करते हैं। उससे हमें पता चलता है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। तो जब हम फाइनल अकाउंट बना रहे हैं, यानी कि accounting की बुक्स जो है वो क्लोज कर रहे हैं, यानी कि जो क्लोजिंग डेट है लगभग अधिकतर थर्टी फर्स्ट मार्च होती है इंडिया के अंदर, एक अप्रैल को ये स्टार्ट होता है, इकतीस मार्च को खत्म होता है। तो अप्रैल से लगाकर मार्च तक जैसे एक अप्रैल 2024 अभी स्टार्ट हुआ, इकतीस मार्च 2025 में जाके ईयर खत्म होगा। तो ये जो वन ईयर है ये पूरा का पूरा accounting पीरियड होता है और इकतीस मार्च 2025 को जाकर के हम इस ईयर की पूरी की पूरी फाइनल अकाउंट बनाएंगे और पता करेंगे प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ, क्या हुआ। तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 को, यानी कि क्लोजिंग डेट को, जिस दिन ईयर एंड हुआ उस डेट को आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत सारा स्टॉक भी तो होगा। स्टॉक मतलब बहुत सारा गुड्स पड़ा होगा जो अभी तक बिका नहीं है, वो नेक्स्ट ईयर सेल करेंगे। अनसोल्ड गुड्स जो होता है उसको ही हम स्टॉक बोलते हैं। ये रॉ मटेरियल भी हो सकता है, कच्चा माल हो सकता है अगर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हो तो, और अगर ट्रेडिंग यूनिट है तो फिनिश गुड्स होगा जिसको हम एसआईटी बोलते हैं, स्टॉक इन ट्रेड भी बोलते हैं। ओके, ठीक, तो ये हो गया आपका स्टॉक। नेक्स्ट आता है आपका डेटर्स। अब ये डेटर्स क्या होते हैं? अब दो चीजें होगी, डेटर्स और क्रेडिटर्स। ये हमारा ऑर्गेनाइजेशन है या हमारा बिजनेस है। अगर बिजनेस जो है वो गुड्स क्या करता है, परचेज करता है, गुड्स परचेज करता है हर बिजनेस। किससे परचेज करता है? सप्लायर से। मार्केट से जा लाके लेके आएगा ना, किराने वाला भी बहुत सारा गुड्स परचेज तो करता ही है ना। तो सप्लायर से जो भी गुड्स परचेज कर रहा है, जो भी गुड्स परचेज कर रहा है, और अगर वो परचेज उधार पे कर रहा है, वो क्रेडिट पे कर रहा है, तो ये जो सप्लायर है ये हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए है क्रेडिटर, और क्रेडिटर एक तरह की लायबिलिटी होती है, लायबिलिटी होती है। लायबिलिटी क्यों होती है? क्योंकि हमने गुड्स परचेज किया है उधार और पैसे अभी देने बाकी हैं, तो ये क्रेडिटर्स हो गए, ये लायबिलिटी हो गई, इनको पैसा देना है। अगर ये ऑर्गेनाइजेशन इस गुड्स को परचेज करने के बाद में आगे सेल कर दे, बेच दे, किसको बेचेगा? कस्टमर्स को बेचेगा, ये कस्टमर्स। तो कस्टमर को अगर सेल कर दे और वो भी सेल कर दे क्रेडिट पर, क्रेडिट मतलब वही उधार सेल कर दे, उधार बेच दे, तो ये एक तरह की हमारी एसेट्स हो गई, और इस एसेट्स को हम बोलते हैं डेटर। तो अगर उधार परचेज किया और पैसा देना है तो वो क्रेडिटर, और उधार सेल किया और पैसा लेना है तो वो डेटर। क्रेडिटर लायबिलिटी होती है क्योंकि पैसा देना है, डेटर एसेट होती है क्योंकि पैसा लेना है, उधार बेचा। समझ में आ गया? तो ये हो गया आपके डेटर एंड आपका क्रेडिटर। इसी के साथ में हमारी accounting Terms जो मेन मेन है वो कंप्लीट हो गई। इसके अलावा जब हम आगे जर्नल एंट्री वगैरह स्टार्ट करेंगे तब मैं इससे रिलेटेड और सारे बहुत सारे कॉन्सेप्ट जर्नल एंट्री के साथ साथ आपको बताता रहूंगा। अगर आपको यूट्यूब पे कंटिन्यू क्लासेस चाहिए तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। और अगर आप हमारे से पेड क्लासेस लेना चाहते हैं, लाइव पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and thank you.